Hello all of you, हम लोग अब शुरू करेंगे अपने टर्म एंड एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। मैंने previous year question paper discuss कर लिया। आज हम लोग नॉलेज के डेफिनेशन वगैरह के बारे में सर्च करेंगे। अगले वीडियोस में टाइप्स, प्रॉपर्टीज़, कई ढेर सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे। रंगनाथन ने क्या बोला या नीला गमन ने क्या बोला, ये सारी चीज़ें हम लोग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले नॉलेज क्या होता है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये बुक्स का ही है पार्ट, इसको आप लोग देख सकते हो और मैं एकदम पिन पॉइंटेड ही बातें करूँगा। तो ये सारी चीज़ें, तो देखो एक रैंडम हाउस डिक्शनरी है, उसने नॉलेज को बोला सबसे पहली चीज़ कि एक्वेंटेंस विद फैक्ट्स और प्रिंसिपल्स एज फ्रॉम स्टडी और इन्वेस्टिगेशन जनरल इरडिशन। मतलब किसी इन्वेस्टिगेशन और स्टडी के बाद जो फैक्ट्स और प्रिंसिपल्स आते हैं उसके बारे में जानकारी नॉलेज कहलाता है। और क्या नॉलेज होता है? फैम-, फैमिलियरिटी और convergence as with the particular subject और ब्रांच ऑफ लर्निंग। किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट या ब्रांच ऑफ लर्निंग के बारे में फैमिलियरिटी जो हमारी होती है वो नॉलेज होता है। अगला उसने बोला एक्वेंटेंस और familiarity gained by sight, experience और report as for example knowledge और ह्यूमन nature. इसलिए मैं इसको पढ़ रहा हूँ, बिना पढ़े भी मैं बोल सकता हूँ, जिससे आपको याद रहे ये सारी चीज़ें और आपका फोकस हो। एक बार आप मेरे साथ भी पढ़ लो, इसलिए मैं इसको पढ़ रहा हूँ। तो क्या होता है कि किसी भी चीज़ को जब हम लोग देखते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं या कुछ ऐसी रिपोर्ट होती है, उन सब चीज़ों के बारे में हमारी जो फैमिलियरिटी होती है, कोई हमारी जानकारी होती है, उसको नॉलेज कहते हैं। उसके बाद द फैक्ट और state of knowing clear and certain perception of fact और ट्रुथ। किसी भी फैक्ट और ट्रुथ के बारे में एकदम क्लियर और सर्टेन परसेप्शन जो हमारा होता है उसके बारे में जो जानकारी होती है उसको बोलते हैं नॉलेज। नॉलेज को हम अवेयरनेस, किसी भी परिस्थिति के बारे में अवेयरनेस को हम नॉलेज बोलते हैं। और that which it is और मे बी नोन इंफॉर्मेशन, किसी भी इन इंफॉर्मेशन जिसको आप जानते हो उसको नॉलेज बोलते हैं हम लोग। उसके बाद the body of truth of facts accumulated by mankind in the course of time as the example man's knowledge of the moon. किसी भी परिस्थिति, किसी भी फिक्स टाइम में जो मनुष्य के द्वारा जानकारी इकट्ठा की जाती है, कोई सत्य, कोई घटना इकट्ठी की जाती है, उसको हम लोग नॉलेज कर सकते हैं। जैसे चंद्रमा के बारे में जानकारी उसको बोल सकते हैं। तो ये इन लोगों, इन्होंने कुछ बताया R H A D, random house dictionary के बारे में। और एक और भी परिभाषा है, एक सिंपल सा इन्होंने परिभाषा दिया, अ, एल्विन टोफलर, इन्होंने बोला कि Knowledge which includes data, information, image and imaginary as well as attitudes, value and other symbolic products of society, whether true, approximate or even false. उसको बोलते हैं नॉलेज। नॉलेज क्या होता है कि नॉलेज के अंदर डेटा आता है, इंफॉर्मेशन, इमेज या कुछ भी, इमेज मतलब यहाँ पे कुछ सोच, कोई थॉट उसको बोलते हैं, या कुछ ऐसी अनुमान लगा लेना, वहाँ पे इसका प्रयोग किया गया है। चित्र का प्रयोग नहीं, इमेज का मतलब होता है कोई चीज़, चित्र मतलब कुछ सोच लेना उसको। और उसके बाद एटीट्यूड हो सकता है, कोई वैल्यू हो सकता है, या कोई सिंबॉलिक प्रोडक्ट हो सकता है सोसाइटी का। ज़रूरी नहीं कि ये सही है, ज़रूरी नहीं कि ये अनुमानित है, बल्कि ये गलत भी हो सकता है, उसको हम नॉलेज बोलते हैं। तो एल्विन टॉफलर और ये इन दोनों का मैंने आपको डेफिनेशन बता दिया नॉलेज के बारे में। अगला हम लोग नॉलेज के characteristics को पढ़ लेते हैं कि what is knowledge characteristics. देखो तीन चीज़ें पूछी जा सकती हैं, एक तो what is knowledge nature, characteristic और प्रॉपर्टीज़, तीनों में यही लिखना है सिर्फ आपको। सबसे पहले नॉलेज इज़ फाइनाइट, मतलब जो ज्ञान है वो अनंत है, वो अनंत, एकदम अनंत, उसका कोई अंत ही नहीं है। दूसरी चीज़ knowledge is dynamic, continuous and ever expanding. Dynamic क्या होता है? जो हमेशा चेंज होता रहता है। कंटिन्यूअस जो चलता रहता है। एक्सपेंडिंग मतलब जो बढ़ता रहता है, फूलता रहता है। No final word can be ever said of any discipline. किसी भी विषय के बारे में कुछ भी अंतिम नहीं कहा जा सकता कि ये डेफिनेशन किसी चीज़ की हो सकती है, या किसी नॉलेज, जैसे बोल दिया गया कि, अ, पृथ्वी जो है गोल है, कोई ज़रूरी नहीं कि ये सच हो, क्योंकि अभी गोल है और मान लो, अ, 200 मिलियन साल बाद फिर क्या होगा, हो सकता है अंडाकार हो जाए पृथ्वी या इसका शेप ही बदल जाए। तो इसी प्रकार से no final word can be said to any discipline. Discipline मतलब होता है सब्जेक्ट, किसी भी विषय के बारे में कुछ सब्जेक्ट मतलब इतिहास भूगोल नहीं, किसी भी टॉपिक को हम बोल सकते हैं। तो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं कहा जा सकता final word. There are the best provisional, subject to criticism, correction, contradiction, change और मॉडिफिकेशन। सबसे अच्छी बात होती है किसी भी सब्जेक्ट को हम लोग क्रिटिसाइज़ कर सकें। क्रिटिसाइज़ मतलब आलोचना कर सकें। उसकी आलोचना हम लोग इसलिए करते हैं कि उसकी कमियों को निकाल करके उसको ठीक किया जा सके। एक होती बुराई, एक होती आलोचना। बुलाई, बुराई जो होती है वो जलन के नाते होती है किसी से कि जलन हो रहा है, तड़फ रहे हैं और उसकी हम बुराई कर रहे हैं। दूसरा होता है आलोचना। आलोचना उसकी कमियाँ हम ठीक करना चाहते हैं, इसलिए उसकी हम नकारात्मक बातें कर रहे हैं, इसको बोलते हैं क्रिटिसिज्म, आलोचना। दूसरी होती है करेक्शन, कि उन कमियों को दूर कर देना। फिर कॉन्ट्रोडिक्शन क्या होता है कि कुछ चीज़ों में, जैसे मान लीजिए, अ, महात्मा गांधी ने बोला था कि जो बड़े उद्योग धंधे होते हैं वो ठीक नहीं होते हैं, और आजकल बड़े-बड़े उद्योग धंधे लगाए जा रहे हैं, तो इन दोनों बातों में कॉन्ट्राडिक्ट हो गई कि गांधी तो ऐसा बोलते थे लेकिन आजकल बड़े, तो इस कॉन्ट्रोडिक्शंस को दूर किया जाए कि हो सकता है गांधी के समय ये ठीक था बट अभी जो मांग है वो बड़े उद्योगों की है, ये ऐसा हो सकता है। चेंज और मॉडिफिकेशन, इस तरीके से हम लोग चेंज कर सकते हैं। मॉडिफाई मतलब उसमें थोड़ा बहुत बदलाव। चेंज मतलब होता है पूरी तरीके से बदल डालो। मॉडिफाई मतलब कि वो पहले से मौजूद है, उसमें थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया। कि कुछ लोगों ने क्या किया कि वो जो इंजन पेट्रोल वाला बाइक था उसमें थोड़ा सा मॉडिफाई किया, इलेक्ट्रिक वाला बैटरी वैटरी लगा दिया, अब ये इलेक्ट्रिक बाइक हो गया, तो ये मॉडिफाई हो गया। और चेंज मतलब क्या हो गया कि पेट्रोल वाली बाइक बेच दो, हटा दो, उसके बाद उसकी जगह पे इलेक्ट्रिक बाइक ले आओ अलग नया, तो उसको चेंज बोलते हैं। A gifted man may acquire wide knowledge. जो महान व्यक्ति होते हैं, जिनके अंदर गॉड गिफ्टेड क्वालिटीज़ होती हैं, वो लोग क्या करते हैं, महान ज्ञान को प्राप्त करते हैं, जैसे बुद्ध हो गए। और वो डीप विजडम, मतलब देखो ये चार चीज़ें होती हैं, डेटा, इंफॉर्मेशन, नॉलेज और विजडम। विजडम पर तक बहुत कम लोग पहुँच पाते हैं। बुद्ध, राम, कृष्ण, कबीर, नानक, मीरा, ये लोग विजडम तक पहुँचे, तो उस डीप विजडम को ये लोग जान पाए। और जैसे कभी वो हो गए साइंटिस्ट्स हो गए, जैसे रामानुजन हो गए, ए पी जे अब्दुल कलाम हो गए, और होमी जहांगीर भाभा हो गए, ये लोग महान साइंटिस्ट जो हुए हैं वो लोग नॉलेज तक पहुँचे अच्छे से, उन्होंने पूरा इम्प्लीमेंट किया। नॉलेज और विजडम के बीच में हम लोग बोल सकते हैं इन लोगों को। फिर उसके बाद जो साधारण लोग होते हैं वो इन्फॉर्मेशन में ही लटके रह जाते हैं, और कुछ लोग तो उससे भी बुरी स्थिति में रहते हैं डेटा में। तो इसमें ये मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ये मैं सीधे सीधे भी बोल सकता हूँ बट आपको याद नहीं होगा, तो इसलिए मैं इसको समझाने के लिए बोला हूँ। तो ए, कोई भी जो गिफ्टेड व्यक्ति होगा उसको ये नॉलेज होगा, उसके डीप विजडम होगी और स्पिरिचुअल इंसाइट्स, मतलब आध्यात्मिक चीज़ें उसको इंसाइट्स पता चलेंगी, कुछ ऐसी चीज़ें, दुर्लभ चीज़ें जो अन्य लोगों को नहीं पता चल सकती। लेकिन अगर वो मर गया व्यक्ति तो फिर उसके साथ सारा ज्ञान चले जाएगा अगर वो रिकॉर्ड नहीं किया जाए। बुद्ध का ज्ञान जो है पच्चीस साल सौ पच्चीस सौ साल पहले उन्होंने दिया था और आज भी जिंदा कैसे है? क्योंकि उन्होंने सिखा दिया समाज को। उन्होंने बोला कि मैंने ये ध्यान किया, अब तुम भी ये ध्यान करो। फिर अगले ने ध्यान किया, फिर अगले ने ध्यान किया। अभी देखो ध्यान करते करते सब लोग ध्यान करने लगे। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में जो उपदेश दिया अर्जुन को, फिर उनसे वेद व्यास ने लिखा और सबको पता चल गया। तो ये रिकॉर्डेड फॉर्म है। Knowledge once parted to others results in no loss to the person. अगर एक बार नॉलेज किसी दूसरे के पास पहुँच गया, देखिए यूट्यूब वीडियो में बना रहा हूँ, मेरा नॉलेज आप तक पहुँच जा रहा है, फिर उसके बाद अन्य लोगों तक पहुँचा जाएगा, आपसे वो नॉलेज दूसरे तक पहुँचेगा, तो फिर वो कभी एंड नहीं होगा। हालाँकि ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये नॉलेज नहीं है, इंफॉर्मेशन मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि नॉलेज इससे बड़ी चीज़ है। अगर मैं इस पर शोध करूँ, कोई अपनी विचारधारा, विचार अपना डेवलप करूँ, तब वो नॉलेज होगा। Knowledge becomes absolute. Absolute, absolute मतलब होता है कि जो आज रेलेवेंट है लेकिन कल रेलेवेंट नहीं है, ठीक है। आज तो उसका यूज़ है बट आगे चलकर यूज़ नहीं है। एब्सोल्यूट मतलब नो लॉन्गर यूजफुल, ठीक है। तो नॉलेज इज बिकम्स एब्सोल्यूट। तो ये, ये characteristics आप लिख सकते हो। एब्सोल्यूट का वर्ड कई लोगों को नहीं पता था, इसलिए मैंने इसको बताया। टाइप्स एंड स्कोप ये हम लोग बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.